दोस्तों, आज के हमारे गेस्ट है mister Purushottam Khandelwal, a chartered accountant. हमारे प्रेसिडेंट डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब ने कहा था कि chartered accountants are partners in the nation building. और हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा chartered accountants are a big pillar of the Indian economy. They take care of the economic health of the country and they are famous worldwide for their knowledge and financial skills. They contribute in every field, tax planning, capital budgeting, financing, budget forecasting, etc. राष्ट्र निर्माण में चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। सो, ऐसे ही कुछ हमारे आज के गेस्ट है mister Purushottam Khandelwal. He is a fellow member of Institute of Chartered Accountants of India. He is also law graduate from Gujarat University, Ahmedabad. He is a senior partner of M/S Purushottam Khandelwal and Company, Ahmedabad. Having 25 years post-qualification experience in the field of audit, direct and indirect tax and intellectual property rights. Key position held at ICAI. He is the secretary of WIRC of ICAI in the year 2018 to 2019, member of Western India Regional Council for the term 2016 to 2019, chairman of Ahmedabad branch of WIRC in the year 2013 to 2014, Secretary of Ahmedabad branch of WIRC in the year 2011 to 2012, Chairman of Ahmedabad branch of Vikasa in the year 2017 to 2018. So let's welcome Mr. Purushottam Khandelwal.
मंच पर विराजमान श्री पुरुषोत्तम खंडेलवाल।
नमस्ते।
नमस्ते सर, कैसे हैं आप?
बस मैं एकदम ठीक हूँ।
आप कौन सा गांव से आप बिलोंग करते हो?
मैं राजस्थान के एक इंटीरियर विलेज है, सिरोही का ट्राइबल एरिया है, बसंतगढ़ से हूँ मैं।
ओके, जी जी। तो वहाँ से कैसे शुरुआत की आपकी प्राइमरी एजुकेशन?
मेरी प्राइमरी एजुकेशन वहीं मेरे गांव में हुई, बसंतगढ़ में।
जी।
मेरे गांव में एट से आठ तक स्कूल थी, मेरी प्राइमरी स्कूल वहीं से हुई। उसके बाद में मैं बाहर पढ़ने गया।
ओके। तो बाहर कैसे, मतलब वहाँ पे सेकेंडरी एजुकेशन?
नहीं, मेरी सेकेंडरी एजुकेशन मेरे गांव से सात किलोमीटर दूर स्कूल थी, वहाँ मैं पढ़ने जाता था, रोज़ सात किलोमीटर जाता था, सात किलोमीटर आता था।
जी। तो कैसे जाते थे साथ के?
पैदल जाते थे, बीच में दो नदियाँ आती थी।
वाह। हाँ।
उस टाइम वही था, सुबह जल्दी उठ के सात बजे की स्कूल होती थी तो छः बजे घर से निकलते थे तो साढ़े सात बजे स्कूल जाके पहुंचते थे।
जी। तो उस वक्त एजुकेशन का माहौल था गांव में?
नहीं, गांव में एजुकेशन का माहौल नहीं था, बहुत कम लोग पढ़ते थे और ड्रॉप आउट रेशियो बहुत था। आठवीं पढ़ लिया मतलब बहुत हो गया, आठवीं के बाद बाहर जाने की हिम्मत कोई ही करता था
हाँ। तो आपको क्यों पढ़ने का शौक था?
नहीं। मुझे बचपन से शौक था कि मुझे कुछ आगे बढ़ना है, साइंस में कुछ नाम करना है, ऐसी मेरी इच्छा थी।
जी। ओके, हाँ, तो फैमिली ने अलाउ कर दिया?
हाँ, लड़का एक ही था तीन बहनों में, तो बहनों ने किसी ने आठवीं के बाद पढ़ाई करी नहीं, गांव से बाहर वो जा नहीं सकते थे, लेकिन मुझे उन्होंने बाहर पढ़ने भेजा।
ओके। हम्म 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 हम्म, जी। तो उसके बाद की एजुकेशन आपने कहाँ से ली?
फिर उसके बाद मैं सिरोही पढ़ा, अहमदाबाद पढ़ा और अहमदाबाद सेटल हुआ।
वो आप सिरोही कॉलेज से, मैं भी सिरोही कॉलेज से हूँ।
अरे क्या बात है,
<laughs> अच्छा लगा आपसे मिलके।
थैंक यू, आपने मुझे अच्छा लगा।
तो
उसी दौरान मैं सिरोही में जब पढ़ रहा था तो मेरा संपर्क चंपत सिंघी से हुआ, जहाँ पे मैं किराए पे रहता था।
जी। हम्म हम्म
चंपत सिंघी अहमदाबाद में सीए कर रहे थे और उन्हीं से मुझे सीए करने की प्रेरणा मिली।
हम्म हम्म
मैंने उनको बोला था कि जैसे ही मेरा बीकॉम ख़त्म हो तो मैं भी सीए करना चाहता हूँ, लेकिन लेकिन मेरे घर वालों की कोई इच्छा नहीं थी, क्योंकि मैं एक ही लड़का था और मेरे पिताजी के किराने का बिजनेस था।
हम्म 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 हम्म, ओके।
उनकी ऐसी इच्छा थी कि मैं बीकॉम करके उनका पुश्तैनी धंधा संभालूं और किराना की दुकान चलाऊं, लेकिन मेरे को आगे पढ़ने का शौक था। जब मैं बीकॉम पूरी करके राजस्थान मेरे गांव गया बसंतगढ़, तो मेरे पिताजी ने बोला कि अभी आपकी पढ़ाई ख़त्म हो गई है और आप मेरे साथ काम में हाथ बटाओ और किराने की दुकान पे कल से आना चालू कर दो।
हम्म हम्म,
तो मेरी कोई इच्छा नहीं थी, मुझे आगे पढ़ना था, था मैंने बहुत रिक्वेस्ट किया कि मुझे पढ़ना है, तो भी उन्होंने मना किया।
जी।
फिर मैं रोने लगा कि मुझे तो पढ़ना है, मुझे अभी तक ये काम नहीं करना है किराने की दुकान पे, मेरे पढ़ने की उम्र है। तो एक ही लड़का था, वो मुझे बाहर भेजना नहीं चाहते थे, लेकिन मेरी माताजी ने उनको समझाया कि बच्चे की अगर पढ़ने की इच्छा है तो उसको बाहर पढ़ने भेज दो और अपने किराने के लिए किसी आदमी को रख दो, वो चलाएगा।
हम्म हम्म हम्म, जी।
तो माताजी के कहने पे पिताजी भी मान गए कि भाई एक ही लड़का है और इसको पढ़ने जाना है, तो वो तैयार हो गए और मुझे अहमदाबाद छोड़ने आए।
जी।
अहमदाबाद छोड़ने आए तो मैंने पहले से ही बात कर रखी थी सपन सिंह से कि, कि मुझे पढ़ने आना है सीए करने के लिए। तो उन्होंने मुझे हॉस्टल में रखा, उनके हॉस्टल में एज ए गेस्ट रखा।
ओके। हम्म हम्म,
लेकिन वहाँ भी प्रॉब्लम था कि हमारे रेक्टर सुबह छः बजे उनके रूम में चेक करने आते थे कि कोई भी लड़का इलीगल तो नहीं रह रहा है, और एज ए मैं तो गेस्ट रह रहा था।
ओ।
तो मुझे वो छः बजे उठा के मैं कॉमर्स छः रास्ता की बेंच में जाके सो जाता था, और ऐसा मैंने लगभग एक महीने तक किया, जब तक मेरा दूसरा एडमिशन किसी हॉस्टल में नहीं हुआ।
हम्म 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 हम्म,
मुझे हॉस्टल में रहने के लिए मैंने एलेशा लॉ कॉलेज में एडमिशन लिया अहमदाबाद की, ताकि मुझे एलेशा लॉ कॉलेज की हॉस्टल में रहने को मिल जाए।
ओके।
तो उसी दौरान मैंने सत्तासी, 28 जून 87 को अहमदाबाद पढ़ने आया था, और एक महीने तक मैं एचएल के बाहर जो कॉमर्स छह रास्ता उनकी बेंच पे सोता था।
हम्म
और फिर मैंने एडमिशन लिया एलेशा लॉ कॉलेज में। उसी लॉ कॉलेज की एक हॉस्टल थी पीछे और वहीं पे मेरा एडमिशन हो गया और मैं वहीं से रह के मैंने लॉ भी किया और साथ साथ में सीए की आर्टिस्टशिप की ट्रेनिंग की।
हम्म। हम्म। ओके।
मेरी ट्रेनिंग खत्म होने के बाद में मैंने जॉब ज्वाइन किया। वो पहला मेरा जॉब था सुपर क्रॉप सेप लिमिटेड, जो पेस्टिसाइड कंपनी बनाती है।
हम्म।
वहाँ मैंने काफ़ी कुछ सीखा। इनिशियल पब्लिक इशू कैसे लेके आते हैं, फिनांस का काम कैसे करते हैं, मैंने वहाँ से ईश्वर भाई के वहाँ से सीखा। उसके बाद मैंने 1996 में जॉब चेंज करके मैंने मधुर इंडस्ट्री ज्वाइन की, जहाँ पे थ्रू आउट दी इंडिया उनकी ब्रांचेस थी, उनका एक्सपोर्ट होता था, वहीं मैंने सीखा।
हम्म।
उसी दौरान मेरी शादी हो गई। इलेवेंथ मार्च 1993 को मेरी शादी हुई। शादी होने के बाद मेरी बीवी, मैं मेरी वाइफ को भी यहाँ पे लेके आया, लेकिन मेरे पास को रहने की कोई आय इतनी नहीं थी कि मैं उनको अच्छी तरह से रख जाऊँ। आज भले मेरे पास सब कुछ है, लेकिन उस टाइम मेरे को खाना बनाने के लिए बत्ती वाला स्टोव था, न मेरे पास गैस का सिलेंडर था।
हम्म।
वाइफ अच्छे खासे धनाढ्य परिवार से थी, लेकिन उसने भी मेरा पूरा पूरा साथ दिया। उसने कभी ऐसी शिकायत नहीं की कि मुझे ये चाहिए वो चाहिए। जैसे जैसे समय बीतता गया हमारी प्रोग्रेस होती गई, आ, काम अच्छा चलता गया।
हम्म।
और मैंने 8 मई 2003 को मेरी खुद की फर्म की स्थापना की, पुरुषोत्तम खंडेलवाल एंड कंपनी, और वहाँ पे प्रैक्टिस चालू की।
हम्म।
आज मेरी फर्म में 10 से ज़्यादा पार्टनर है, मल्टी लोकेशन ऑफिस है, मुंबई ऑफिस है, भीलवाड़ा ऑफिस है, मांडवी ऑफिस है, वापी ऑफिस है और नवसारी ऑफिस है।
हम्म।
ये मेरी ऑफिसेज हैं। और मेरे core area of practice income tax audit के अलावा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है, जो मेरा पसंदीदा सब्जेक्ट भी है। मैंने कई सारे लेक्चर लिए और मैं सीए दोस्तों को भी चाहता हूं कि वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की प्रैक्टिस करें, क्योंकि इस एरिया में मेन डोमेन एडवोकेट्स का है।
हम्म।
और मैं चाहता हूं कि चार्टर्ड अकाउंटेंट मित्र भी आए, क्योंकि सब चार्टर्ड अकाउंटेंट के क्लाइंट कोई भी कॉर्पोरेट्स हैं ही, और उनके वहाँ खुद के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के लिए वो एडवोकेट के पास आते हैं।
हम्म।
तो इससे बढ़िया कि अगर वो खुद प्रैक्टिस करें इसमें, और ये प्रैक्टिस से उनकी आय भी बढ़ेगी और नया फील्ड भी एक्सप्लोर होता। मेरा अभी अभी भी फोकस है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा सीए मित्रों को इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी काम के लिए जोड़ूं।
जी।
उसी दौरान ये काम करते करते मैंने 2007 में इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट की अहमदाबाद ब्रांच जाना चालू किया और जो मैंने सोसाइटी से सीखा था वही मेंबर्स और स्टूडेंट के लिए काम करना चालू किया।
हम्म।
मेरे काम और लगन को देखते हुए मुझे 2010 में मैंने ब्रांच का इलेक्शन लड़ा और उस इलेक्शन में मैं जीत गया।
हाँ।
जीतने के बाद में मुझे अहमदाबाद ब्रांच जहाँ पे अभी 11,000 मेंबर है, मुझे 2010-11 में ट्रेजर की जवाबदारी दी गई।
हम्म।
11-12 में मैं अहमदाबाद ब्रांच का सेक्रेटरी रहा और फिर वो टर्म मेरी खत्म होगी।
ओके।
फिर मैं वापस 2013 में ब्रांच का इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया और वहां सीधा मुझे फर्स्ट ईयर में ही अहमदाबाद ब्रांच का चेयरमैन बनाया।
हाँ।
मेरे चेयरमैन रहते हुए अहमदाबाद ब्रांच को मैंने और मेरी टीम ने पहली बार 67 ईयर के इतिहास में पहली बार अहमदाबाद को ऑल इंडिया बेस्ट ब्रांच मिला, वेस्ट इंडिया का बेस्ट ब्रांच मिला, स्टूडेंट का बेस्ट ब्रांच मिला।
हम्म।
मैंने मेरे टेन्योर में 280 प्लस प्रोग्राम किए, जिसमें भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री और तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी आए। और स्टूडेंट्स के लिए मैंने बहुत काम किया। Student is near to my heart. और मैं जैसे मेरे को चंपत सिंह जी ने अहमदाबाद आने पर हेल्प की थी, तो मैं ही चाहता हूँ कि मैं भी उन बच्चों की हेल्प करूँ जो बाहर से पढ़ने आते हैं, चाहे उन्हें रहने की समस्या हो या उनको ट्रेनिंग ज्वाइन करने की समस्या हो या उनको कोचिंग क्लास ज्वाइन करने की। तो मैं कोई भी स्टूडेंट आता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं एक गांव से आके यहाँ पढ़ा तो मेरा परिवार सुधर गया। उसके बाद मेरे कजिन ने सीए की, मेरे परिवार में काफ़ी लोग पढ़ना चालू किया। तो मैं भी चाहता हूँ कि अगर परिवार से एक व्यक्ति कोई पढ़ लेता है तो उनका पूरा जनरेशन सुधर जाता है।
हम्म हम्म।
तो हमने, और मेरे दिल में ऐसा है कि जैसे मेरे को किसी ने हेल्प किया, मुझे सोसाइटी के लिए हेल्प करना चाहिए। और मैं अभी भी स्टूडेंट और मेंबर में इतना ही लोकप्रिय हूँ। मैंने उस 2015 में मैंने रीजनल काउंसिल, हमारे इंस्टीट्यूट का एक ब्रांच के ऊपर Western India Regional Council था, उसका इलेक्शन लड़ा और वो भी मैंने हाईएस्ट वोटों से जीता।
हम्म हम्म।
मैं मुंबई हेडक्वार्टर का, जहाँ पे महाराष्ट्र, गोवा और गुजरात मेरा कार्य क्षेत्र था। 2018-19 में मुझे सेक्रेटरी की जवाबदारी दी और वो मैंने बखूबी निभाया। और मेरे सेक्रेटरी रहते हुए Western India Regional Council को भी ICAI ने बेस्ट रीजनल काउंसिल का अवार्ड दिया। ये मेरे प्रोफेशनल जर्नी है।
जी हाँ। तो ऐसा कोई है मिस्टेक कि आपने लाइफ में की और आप चाहते हो कि दूसरों को अलर्ट कर दे कि वो मिस्टेक्स ना करें आप?
मिस्टेक तो ऐसा कुछ नहीं, मिस्टेक देखो हर आदमी ठोकर खा के सीखता है।
जी।
जब मैंने 2007 में पहली बार इंस्टीट्यूट का इलेक्शन लड़ा तो मैंने लगा मैं गलत जगह आ गया हूँ, लेकिन जैसे जैसे सात का मैं पहला इलेक्शन हार गया था क्योंकि मुझे कोई जानता नहीं था, लेकिन वो मुझे लगा कि मैंने गलती कर दी है, मैं मैं इसके लायक नहीं हूँ।
हम्म।
लेकिन जैसे जैसे धीरे धीरे मैंने काम किया तो उसके बाद आने वाले सब इलेक्शन में मैं हाईएस्ट वोटों से जीता हूँ। तो मुझे लगता है कि लोग जो काम करते हैं उसको प्यार करते हैं, रिकग्नाइज करते हैं और उनको आगे जाने का मौका देते हैं।
और मेरे ख्याल से गलतियों से हम सीखते जाते सीखते जाते हैं डेफिनेटली।
हाँ, गलतियों से सीखते हैं, गलतियों से सीखते हैं।
आपकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ क्या है?
मेरी स्ट्रेंथ लोगों के बीच में रहना, लोगों को काम करना, और मेरे से मेरे साथ वाले मेरे मित्र, सीए स्टूडेंट, मेंबर्स खुश रहे, मेरा स्टाफ खुश रहे, मेरी फैमिली खुश रहे।
ओके।
मेरी फैमिली में मेरे दो, मेरी दो बेटियां हैं, एक लंदन पढ़ती है यूनिवर्सिटी ऑफ बाथ में, इंटरनेशनल बिजनेस मैनेजमेंट कर रही है।
हम्म
दूसरी बेटी को फिल्मों का शौक था तो वो, वो विस्लिंग वुड इंटरनेशनल मुंबई में सुभाष घई के वहाँ पढ़ती है, गोरेगांव फिल्म सिटी में। मेरा एक बेटा है छोटा, वो अभी एट्थ में पढ़ता है।
हम्म
इन, इन सब सक्सेस के पीछे मेरी पत्नी का बहुत ही हाथ है, जयवंता का बहुत हाथ है। अगर वो शायद मुझे सपोर्ट नहीं करती तो न मैं इंस्टीट्यूट में काम कर सकता, ना, ना ऑफिस का एक्सपेंशन कर सकता, ना रोटरी में काम कर सकता। वो मेरे हर इंस्टीट्यूट के हर काम में मेरे साथ रही है और मेरे जो रोटरी के काम में वो खुद भी रोटेरियन है, मेरे साथ जितने भी प्रोग्राम है वो साथ में आती है और हमेशा मोटिवेशन देती है कि ना हमको समाज के लिए, समाज के बारे में काम करना चाहिए। हम बहुत अच्छी स्थिति में थे। जैसे मैं अहमदाबाद पढ़ने आया था तो एक लोखंड की पेटी लेके आया था, आज मेरे पास सब कुछ है।
खर्चा करने के लिए है, लोगों की सेवा करने के लिए टाइम भी है, पैसा भी है।
जी।
तो मैं मेरी ज़िंदगी से खुश हूँ, जो मैंने सोचा नहीं था उससे ज़्यादा मैंने भगवान ने मेरे को दिया है।
हम्म हम्म हम्म। तो आपने सोचा था कि आपको चार्टर्ड अकाउंटेंट ही बनना है कि कुछ और बनना था?
नहीं, मुझे चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं बनना था। जब मैं आ, जैसे मेरे को कॉमर्स की जगह मुझे साइंस लेना था, जिसे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे क्लास एट्थ के बाद एग्जाम होता है, ग्रामीण प्रतिभावान स्कॉलरशिप एग्जाम, तो मैं डिस्ट्रिक्ट से सेकंड था और मेरी इच्छा थी कि मैं साइंस लूँ और मेरे पिताजी की इच्छा कि नहीं तू कॉमर्स ले और अपनी दुकान संभाल।
ओके। हम्म हम्म हम्म।
तो मैंने पिताजी के आग्रह पे, मैं जब छोटा था तेरह साल का, मुझे समझ में नहीं आया, पिता ने जी ने बोला तो मैंने कॉमर्स ली। तो सरकार ने मुझे तीन साल तक स्कॉलरशिप दी और मैं नाइन्थ, टेंथ और इलेवंथ तक मुझे सरकारी स्कॉलरशिप मिली थी ग्रामीण प्रतिभावान की।
हाँ हाँ हाँ। राइट राइट राइट। तो आप पहले से इंटेलिजेंट थे।
नहीं, इंटेलिजेंट तक क्या, पढ़ने का शौक था और जैसे जैसे आगे बढ़ते तो समझते गए कि इस लाइन में जाएंगे तो क्या होगा, उस लाइन में जाएंगे तो क्या होगा।
हाँ हाँ हाँ।
जैसे जैसे मौका मिला पढ़ते पढ़ते गए और आगे बढ़ते गए।
क्योंकि उस वक्त तो माहौल भी नहीं था इतना एजुकेशन का।
नहीं, उस टाइम ना कंप्यूटर था ना इंटरनेट था कि अगर सीए के बारे में जानना है तो भी हमारे पास कोई सोर्स नहीं था।
राइट राइट।
तो मैंने जब बोलते हैं कि जब आप कोई सोचते हो तो पहली सफलता आपके माइंड में होती है। अगर आपने सोचा कि मुझे ये आगे जाना है तो कोई रोक नहीं सकता। तो मैंने ढूंढ के निकाला कि कॉमर्स तब मैंने लिया, तो अब मैंने कि साइंस तो मेरे को पिताजी ने दिलाई नहीं, तो कॉमर्स में सबसे अच्छी डिग्री कौन सी होती है, सी ए, सी एस और आई सी डब्ल्यू।
हम्म। ओके।
तो मैंने ढूंढा कि सिरोही कॉलेज से कौन कौन बच्चे सीए कर रहे हैं। तो मुझे जल्दी पता चला कि दो साल पहले चंपत सिंह ही सीए करने के लिए अहमदाबाद गए।
ओ। हम्म हम्म हम्म।
तो मैंने उनसे संपर्क किया, तो उन्होंने मुझे अच्छे से प्यार से समझाया और उन्होंने आने के बाद अहमदाबाद भी इतनी हेल्प की।
ओके।
तो मैं तो उनका लाइफ टाइम आभारी हूँ।
जी बिल्कुल। आ, आप क्या देखते हो पाँच साल बाद अपना देश कहाँ पे होगा?
अपना देश का भविष्य बहुत ही उज्जवल है। नरेंद्र मोदी जी एक सक्षम प्रधानमंत्री है और दृढ़ निश्चय शक्ति है। वो किसी भी जो निर्णय एक बार उन्होंने ले लिया तो वो कभी चेंज नहीं करेंगे, लेकिन निर्णय लेने से पहले सौ बार सोचेंगे।
हम्म हम्म।
उनके जैसे तीन सौ सत्तर का मुद्दा है या तीन तलाक का मुद्दा है या किसानों का मुद्दा है, वो हर जगह बोल्ड डिसीजन लिया है। जो लोग पॉलिटिशियन डरते हैं लेकिन उन्होंने कभी ऐसा रखा नहीं। और उनका जब तक मोदी जी है तब तक कोई प्रॉब्लम, उनका उद्देश्य ही देश की सेवा करने का है, देश को एक आगे ले जाने का है। इक्कीसवीं सदी में आने वाले समय में भारत नंबर वन होगा। और देखो वैसे भी उन्होंने पूरे विश्व में मोदी जी का डंका बजता है और सब राजनीति के देश के प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति उनका सम्मान करते हैं। तो मैं देखता हूं कि भारत एक बहुत ही सेफ हैंड में है और आने वाले टाइम में टेक्नोलॉजी भी बढ़ेगी और देश की इंफ्रास्ट्रक्चर का भी डेवलपमेंट होगा। जैसे मोदी जी को इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का बहुत शौक है। जब मैं दो हज़ार तेरह में मोदी जी मेरे नेशनल कॉन्फ्रेंस में आए थे तब भी वो बोलते थे कि मुझे मौका मिला गया तो मैं बोलूंगा कि देश की अर्थव्यवस्था में ब्लैक मनी घर नहीं जाए। तो आने के बाद में उन्होंने ब्लैक मनी को रोकने के लिए बहुत सारे काम भी किए इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। देखो अभी नई संसद भवन बता रहे, पहले भी राजनीति आए लेकिन ये इच्छा शक्ति नहीं थी। ये जो सौ साल की पुरानी बिल्डिंग होगी है उसको स्टेट आर्ट बिल्डिंग बना रहे हैं, तो उनके अंदर दिल में है कि देश के लिए कुछ किया जाए।
राइट। हम्म।
जब तक वो है तो देश को कोई प्रॉब्लम नहीं है।
ओके, कॉन्फिडेंट आप।
कॉन्फिडेंट है।
<laughs> बिल्कुल। तो अ, जो लोग बच्चे सीए कर रहे हैं या करना चाहते हैं उनके लिए क्या आप इम्पोर्टेंट टिप्स देना चाहोगे?
मैं सीए एक बहुत ही रेपुटेशन देने वाला प्रोफेशन है।
हम्म।
लड़की और लड़कियां अभी इतनी जितने लड़के आते हैं उतनी पचास टका लड़कियां भी आती है। लड़कियों के लिए ये प्रोफेशन इसलिए अच्छा है कि वो खुद ऑफिस बैठ के काम कर सकती है, घर बैठ के भी ऑफिस का काम कर सकती है, उनको फील्ड में जाने की जरूरत नहीं। मेरी ऑफिस लास्ट ईयर जो जो लड़के पास हुई, एक वो बिग फोर केपीएमजी में है, ईवाई में है, छह सात लाख रुपए उनकी सैलरी है, इनिशियल सैलरी। तो आपको कौन से धंधे में इतनी सैलरी मिलती है और इतना रेपुटेशन आपको मिलता है कि आपको और समाज में नाम है, अरे, अरे सी है, एक बार बोलते हैं तो लोग चौंक जाते हैं, अरे ये तो चार्टर्ड अकाउंटेंट है, होशियार है, इंटेलिजेंट है।
हम्म।
तो वो आपके और आपके परिवार का नाम भी होता है और आपकी कमाई भी होती है।
हम्म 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 हम्म। और आने वाले यूथ को क्या अच्छा सा मैसेज?
मैं यूथ को बोला कि आप देश के साथ कदम से कदम मिला के चलो, जो मोदी जी कहते हैं वो करो, आप अच्छे से पढ़ाई करो, अपने परिवार का ध्यान रखो, अपने जूनियर्स का ध्यान रखो और देश के विकास के लिए पूरा पूरा सहयोग दो।
हम्म।
बाकी मैं स्टूडेंट्स के लिए बोलना चाहता हूँ कि सीए बहुत ही अच्छा कोर्स है, आपके और आपके फैमिली को रेपुटेशन देने वाला कोर्स है। अगर आप करते हैं तो आपका उज्जवल भविष्य है, कोई भी काम असंभव नहीं है। आप उन लोगों को ना मिलिए जो सीए के बारे में नेगेटिव बोलता है। अगर आप मेहनत करोगे और सही दिशा में मेहनत करोगे तो आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता। आप मित्रों, मैं बोलता हूं कि आप सपने जो देखते हो, कुछ सपने देखते हो कुछ करने के, मैं, मैं बोलो कुछ करने के सपने देखो तो करते भी जाओगे और बनते भी जाओगे।
जी।
जैसे आपने सपने देखा कि मुझे सीए करना है, तो आप सीए जैसे जैसे आप पास होगे तो सीए की मंजिल आपके नजदीक आएगी और आप, आप अपने आप सीए बन जाओगे।
राइट राइट तो उनको रोल रोल मॉडल क्या सेलेक्ट करना चाहिए?
वो लोगों को रोल मॉडल सेलेक्ट जिनको उनमें वही प्रोफेशन में जाने का है, उनको आगे बढ़ना है, जो ऑनेस्ट है, मेहनत से आगे आए और कमाई की और देश के लिए योगदान दिया है।
यस, डेफिनेटली बहुत अच्छा मैसेज है आपका और बहुत अच्छा लगा आपकी लाइफ स्टोरी जान के। इतने स्ट्रगल्स आपने अ, कुछ और ज़्यादा स्ट्रगल्स मतलब अ, कुछ है आप शेयर कर सकते हो कि जिससे सीखने को मिले किसी को?
नहीं, स्ट्रगल जब मैंने इनिशियल प्रैक्टिस चालू की थी नौकरी छोड़ के, तो मुझे स्ट्रगल करना पड़ा कि ये बहुत सारे सीए की जिंदगी में आता है कि 10 साल इनिशियल जॉब किया, 5 साल जॉब किया, लेकिन परमानेंट तो जॉब नहीं कर सकते।
जी।
लेकिन जब प्रैक्टिस चालू करते हैं तो उनको लगता है कि मेरी जॉब की इनकम बंद हो गई और मुझे क्लाइंट मिल नहीं रहे। तो वो पीरियड था जो 2003 का, वो मेरे लिए चैलेंजिंग था।
हम्म हम्म
एक बार जॉब तो छोड़ दी, बच्चे अच्छी स्कूल में पढ़ रहे थे, लेकिन इनकम का सोर्स नहीं था।
हम्म हम्म
तो ऐसा लगा कि मुझे कई लोगों ने समझा कि 1000 दिन नई प्रैक्टिस सेट करने में लगते हैं।
ओके।
तो उस टाइम मैंने पेशेंस रखा। उसी दिन मेरे वाइफ ने भी सपोर्ट किया कि भले अपनी इनकम कम होगी, अपने कम खर्चा करेंगे, लेकिन आप प्रैक्टिस करो।
हम्म हम्म हम्म, जी।
तो वो, वो चैलेंजिंग पीरियड होता है जब आप जॉब चेंज ओवर करते हो। आपकी जैसे 2-3 लाख सैलरी है महीने की और आप अचानक सैलरी छूट जाती है और प्रैक्टिस में आते हैं।
यस।
लेकिन मैं बोलता हूँ प्रैक्टिस एक ऐसी चीज़ है, व्यापार है, व्यापार का कोई पार नहीं होता।
हम्म।
आप स्काई इज योर लिमिट. तो आप प्रैक्टिस करते हैं तो इनिशियल स्टेज में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन आपको पेशेंस रखने की जरूरत है।
राइट। ओके।
काम मिलता है आपको जरूर सेट होगी, हारना नहीं है।
यस, हारना नहीं है लाइफ में, डेफिनेटली।
थिंक पॉजिटिव।
यस, तो आपकी लाइफ स्टोरी से तो डेफिनेटली सभी पॉजिटिव सोचेंगे और ज़रूर आपको फॉलो भी करेंगे।
नहीं नहीं नहीं, thank you so much.
<laughs> Thank you, thank you so much. बहुत अच्छा आपने शेयर किया सारा, इंस्पिरेशनल है बहुत है।
आपने थैंक यू आपको भी,
Thank you for your valuable time and thank you viewers who have joined us.
thank you.
Thank you.